Very Good Morning Dear Students, Today I am teaching English Lesson 12 Students, आज हम पड़ेंगे Lesson 12, The Adventures of the Crazy Cat The Adventures of the Crazy Cat पागल विल्ली के Adventures या पागल विल्ली के सासिक करें तो Students, आज हम यहाँ पे उसकी एक्सरसाइज, इस लेशन की एक्सरसाइज को कम्प्रीट करेंगे चलिए, करते हैं Start यहां पे टी और एप लिखना है जो भी सेंटेस्ट्रू है वहां पे टी लिखना है और जो रॉंग है उस पे एप लिखना है नमबर बन अनी एंड टॉम रेश्ट थू दा फ्रॉंट दोर एंड टू दा किचिन रूम अनी और टॉम सामने के दर्वाजिस से होका रसोई के कमरे में पहुंचे तो इस्ट्वेंट समया पर फिल करेंगे एप क्योंकि यह सेंटेंस है फॉल्स अनी और टॉम सामने के दर्वाजिस से दोड़कर रसोई के कमरे में नहीं पहुंचे थे वाई लिविंग रूम में पह क्ट्रोल फॉम दा कॉपी हाउस। टॉम ने कॉपी टेविल से रिमोट कंट्रोल पो हतिया लिया या उठा लिया। तो इस सेंटेंस में हम लेखेंगे टी क्योंकि यह सेंटेंस है ट्रू। नम्बर थि. मनोज वह आननी एंड टॉम एंड एडर ब्रदर। मनोज जो थे मनोज अननी और टॉम के बड़े भाई थे इसमें हम लेखेंगे इस टूनच फॉल्स क्योंकि टॉम्स और अननी के बड़े भाई तरुन थे मनुज नहीं तो यह हैं सेंटेंस है फॉल्स इसलिए हम यहां लेकिंगे फॉल्स नमबर पॉर तरुन ब्रॉट आ वीडियो केमरा भी थिम तरुन अपने साथ एक वीडियो केमरा लाया तो यहां पे हम लेकिंगे ट्रू क्योंकि यह सेंटेंस है तरुन तो हम यहां पे लेकिंगे टी नमबर फाइव अनी रॉल दा फॉटवाल अपोस्ट दा फ्लो एनी ने फॉटवाल को पूरे फ़र्स पर घुमाया या लुड़का दिया तो इस्टोएंस यहां पे आपने आई तिंग तुफोस समझ लिए होंगे नेक्स्ट एक्सरसाईज करते है är यहां पे जो लाइन खीछी हुई ए उसमें नाम लिखना है कि ए सेंटन्स जो है वो किसने बोला है नमबर बन दिटी ओ पॉट अन्दा रोंग चैनल आपने गलाच चैनल लगा दिया है यह सब भी किस ने बोले यह सेंटेंस किस ने बोला तो हम हम्ने यहाँ फिल किया तरुन नमबर थ्री आहए वा भुडावाः मेरे पास एक अच्छा बिचार है यह sentence भी तरुन ने बोला, इसलिए हमने फिल किया तरुन, what do we do now, अब हम क्या करें यह sentence टॉम ने बोला नमबर फाइब, and start the action now अब कार, और आप कारिवाई शुरू करो यह sentence भी तरुन ने बोला तो इसलिए हमने पहले नमबर वन में अन्नी, नमबर टू में तरुन, नमबर तरी में तरुन, और नमबर पूर में टॉम, नमबर फाइब में भी तरुन फिल किया क्योंकि इन लोगों ने यह sentence बोले है Okay students, I think exercise आपको अच्छे से समझ आई होगी